एटग्रेड अभ्यास पुस्तिका कक्षा – 7 गणित, और हम पढ़ेंगे अध्याय – 3 आंकड़ों का प्रबंधन। तो ये रहा हमारा किताब का पाठ, इसको एक बार आपको देख लेना है। इसी तरह ये इसका दूसरा पन्ना, ये दूसरा पन्ना, माध्यक दंड आलेख वगैरह सब दिए हुए, इनको पढ़ने हैं। और यहीं से जो है प्रश्न शुरू हो रहा है। तो ये जो है ये एक व्यवस्था दर्शाई गई है, इन आंकड़ों को दंड आलेख द्वारा प्रदर्शित कीजिए। तो दंड आलेख तो बन गया है और इसमें जवाब देना था कि चलो इसी को यहीं शुरू करते हैं। तो यहाँ पर प्रश्न ये पूछ रहे हैं कि किस वर्ष में अधिकतम साइकिलों की संख्या निर्मित की गई थी। जो सबसे बड़ा डंडा होगा, है ना, तो सबसे बड़ा डंडा कहाँ गया है, 2002 में। तो यानी 2002 में इधर चला गया, ठीक है, 2002 में ये 1200 थे। तो इसमें लिख देना है किस वर्ष पूछ रहा है, तो वर्ष कौन सी है, 2002। और फिर पूछ रहा है किस वर्ष न्यूनतम संख्या में साइकिलें निर्मित हुई हैं, तो जिसका सबसे छोटा डंडा होगा, ये कहाँ पर है, ये वाला डंडा सबसे छोटा है, यानी 1999 में सबसे कम निर्मित हुई थी। तो इसमें दूसरे वाले का जवाब हो जाता है, यानी बी का 1999 है। बस अब यहीं से शुरू हो गया हमारा। तो शुरू करते हैं, प्रयास कीजिए। अब चलो प्रयास करते हैं। विभिन्न वर्षों में कक्षा में विद्यार्थियों की कुल संख्या को निम्न सारणी द्वारा प्रदर्शित किया गया। यह वर्ष दिया हो गया है 16, 17, 18, 19, 20 तक, और ये विद्यार्थियों की संख्या 40, 30, 35, 25 और 20। अब चित्रालेख, ये एक, ये एक ऐसा टाइप का आदमी बनाना है, इसका मतलब है 5 व्यक्ति, ठीक है ना, 5 आदमी है ये, ठीक है, विद्यार्थियों की संख्या। तो इसका मतलब 5 विद्यार्थियों का प्रयोग करके चित्रालेख बनाए। तो जी चित्रालेख बनाने के लिए इधर बना देते हैं, इधर जगह कम है तो ये बना के ये लगाया हुआ है। सो ये इधर बनाना है, वर्ष लिख देना है, इधर विद्यार्थियों की संख्या, और ये जो पैमाना भी बताया गया था वैसा ही पैमाना पर लिख देना है कि 5 विद्यार्थियों के लिए है। तो 2016 में कितने थे जी, 40। तो 40 मतलब होता पाँच अट्ठे चालीस, तो 1 2 3 4 5 6 7 8, 8 हो गए। 2017 में 30 थे, 30 का मतलब पाँच छक्के तीस, छः होने चाहिए, 1 2 3 4 5 6। 2018 में कितने थे, 35, 35 होता है पाँच सत्ते पैंतीस, यानी 5 का 35 में तो 7 बार, तो 1 2 3 4 5 6 7, ठीक है। और 2019 में 25 है, तो 2025 में 1 2 3 4 5, 2019 में 25, और 2020 में कितने हैं, चार, ए, बीस, बीस का मतलब पाँच चौके बीस, चार, एक दो तीन चार, चार बना देना। ये हो गया हमारा चित्रालेख। अब आगे कह रहे हैं कि प्रश्नों को पढ़कर दिए गए विकल्पों में से सही उत्तर चुनकर लिखिए और सामने दिए गए घेरे को भरिए। ये वही ठीक है ना। तो जी पहले पढ़ो क्या दिया हुआ है। तो दिए गए आंकड़ों में प्रेक्षणों के अधिकतम एवं न्यूनतम मानों का अंतर क्या कहलाता है। ये अभी पीछे पाठ में आप ये भी पढ़ के आए हैं, वो क्या कहलाता है, परिसर। और ये कहाँ लिखा हुआ है, यहाँ पर जवाब लिख लेना है, और बी में है तो बी में गोला लगा लीजिए। फिर दूसरा कह रहे हैं कि सभी प्रेक्षणों के योग और प्रेक्षणों की कुल संख्या के अनुपात को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है माध्य। तो ये कहाँ लिखा हुआ है? ये माध्य लिख देना है और इसमें डी में गोला लगा लेना है। प्रश्न तीन ये कह रहे हैं कि पाँच, पच्चीस, पंद्रह, तीन, दस और आठ का माध्य या औसत क्या होगा? तो इन सबको जोड़ के और अंक कितने हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः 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 का भाग दे देना। तो ये छाछठ बटे छः हो गया, यानी कि कुल ग्यारह आया। तो ग्यारह कहाँ है? बी में। तो बी को गोला लगा लीजिए। अब इसी तरह इसमें आ जाइए चौथे में। छः बारह छः दो चौदह सोलह चौदह बारह अठारह सोलह बारह का बहुलक। तो आप एक काम करें, इसको पहले बढ़ते क्रम में व्यवस्थित कर लीजिए। फिर देखिए सबसे ज़्यादा कौन सा संख्या आएगी। ये तो एक है, ये दो ठो है, ये भी दो ठो है, ये तीन है और ये एक ही है। तो जो सबसे ज़्यादा आया है, सबसे ज़्यादा कौन आया है? सोलह। तो सोलह ही बहुलक है और ये कहाँ है? बी में। तो बी में गोला लगा लेना है। ठीक है, अब आगे आ जाइए इस पे। ये पांचवा नंबर पांचवा नंबर ये कह रहे हैं कि एक से ग्यारह तक की प्राकृतिक संख्याओं का औसत। चलो जी तो एक से ग्यारह तक की संख्याएँ ऊपर लिख लीजिए और ग्यारह तक ही लेना है तो ग्यारह का भाग दे दीजिए। तो फिर ये भी फिर से छाछठ पे आ गया, छाछठ और ग्यारह का भाग दे देंगे तो ये भी बन गया छः। तो ये कहाँ पर है? इसी में, तो सी को गोला लगा लीजिए। फिर आ जाते हैं छठवां नंबर, कह रहे हैं सबसे बड़े एवं सबसे छोटे आंकड़े के अंतर को क्या कहते हैं? तो सबसे बड़े एवं सबसे छोटे आंकड़े के अंतर को प्रसार या परिसर कहते हैं। सातवां कह रहे हैं दिए गए आंकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने के बाद उनका बीच का मान यानी माध्य क्या कहलाता है? तो इसका ये परिभाषा है एक तरह की। तो आंकड़ों को आरोही या अवरोही क्रम में व्यवस्थित करने के बाद उनके बीच का मान यानी माध्य या मध्य क्या कहलाता है? माध्यक कहलाता है। इसका जवाब लिख देना है। ठीक है, अब आइए आठवां नंबर, प्रथम प्रा, पाँच प्राकृतिक संख्याओं का माध्य क्या होगा? प्राकृतिक संख्याएँ कहाँ शुरू होती हैं? एक से। तो एक दो तीन चार पाँच को जोड़ के पाँच का भाग देना। कहाँ तक गया? पंद्रह। तो पाँच तीन पंद्रह, तीन आ गया। नौवां नंबर कह रहे हैं आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण क्या कहलाता है? तो आंकड़ों में सबसे अधिक बार आने वाला प्रेक्षण बहुलक कहलाता है। दसवां कह रहे हैं कि सुशील तीन क्रमागत दिनों में क्रमशः छः घंटे, पाँच घंटे, सात घंटे पढ़ता है, उसके पढ़ने का औसत समय क्या है? औसत का मतलब होता है इन सबको जोड़ के तीन का भाग दे दीजिए। तो ये बन गया छः पाँच सात को अठारह बन गया और तीन का भाग दिया तो छः बार गया, तो औसत आ गया छः घंटे। समय क्या है? छः घंटे। इसके पैमाना जरूर लिख दिया करिए, छः घंटे पढ़ता है। ठीक है, अब आ जाते हैं ग्यारहवां। ग्यारहवें कह रहे हैं कि निम्नलिखित आंकड़ों का बहुलक ज्ञात कीजिए। तो बहुलक ज्ञात करने का क्या तरीका था? सबसे पहले उनको आरोही क्रम यानी कि बढ़ते हुए क्रम में लिख लेना है। तो ये जी देखो, ये बढ़ते क्रम में लिख लिया। अब गिन लो सबसे ज़्यादा कौन है, ये दो हैं, ये भी दो हैं, ये तीन है, ये एक है, ये एक है। सबसे ज़्यादा कौन आया है? चौदह। तो बहुलक क्या बन जाएगा? चौदह, ये बहुलक हो जाएगा। बारह में क्या कह रहे हैं कि निम्नलिखित आंकड़ों का माध्यक यानी मीडियन ज्ञात कीजिए। तो फिर वही करना पड़ेगा आपको। ये जो सवाल दिया है, इन आंकड़ों को आरोही क्रम में व्यवस्थित कर दो। ये जी आरोही क्रम में व्यवस्थित कर लिया। अब व्यवस्थित करने के बाद यहाँ देखो, एक दो, ये दिन ले, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ठीक है ना। सात में बीच कौन हो गया? तो तीन इधर निकाल लो, तीन इधर आया तो बचा कौन? ये पच्चीस ही तो बचा। तो जो बीच में होता है यही कहलाता है माध्यक, ठीक है। तो ये माध्यक बन गया पच्चीस। तेरहवां कह रहे हैं कि एक क्रिकेट खिलाड़ी ने आठ पारियों में निम्नलिखित रन बनाए, ये बनाए, ठीक है। इन रनों का परिसर ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले जब इस टाइप के जितने भी सवाल आएँगे आप उनको सबसे पहले सारे आंकड़ों को आरोही क्रम में रख लीजिए। तो पहले शून्य, पैंतीस, चालीस, छियालीस, पचास, अंठावन, छिहत्तर और ये कर लीजिए। फिर परिसर का जो परिभाषा होती है, उच्चतम रन मतलब जो अंक होता है, यानी यहाँ पर रन की बात हो रही तो सबसे अधिकतम रन और न्यूनतम रन, यहाँ पर उच्चतम लिखा है, आप अधिकतम भी लिख सकते हैं। तो उच्चतम रन यानी अधिकतम रन कितना बनाया था? सौ, और न्यूनतम कितने बनाए थे? न्यूनतम इधर, अधिकतम इधर दाएँ तरफ और न्यूनतम बाएँ तरफ। तो शून्य यानी शून्य को कम कर दीजिए, तो सौ में शून्य घटेगा तो क्या आएगा? सौ ही तो आएगा। तो यानी कि उसका जो परिसर है वो सौ का है, ठीक है जी। अब चौदहवां नंबर प्रश्न ये कह रहे हैं कि ये पाँच सात नौ एक्स छः दस ग्यारह का माध्य आठ है, तो एक्स का मान ज्ञात कीजिए। माध्य का मतलब होता है सभी को जोड़ के जितने अंक थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात का भाग दे दिया था, और ये कह रहे हैं टोटल मान आठ था। तो अब इसका वैल्यू ज्ञात करना है, तो अंक सारे जोड़ के इधर लिख दीजिए, ये चर राशि है और सात का भाग, तो ये सात इधर जाके गुणा हो जाएगा, तो एक्स धन अड़तालीस बराबर सात गुणे आठ, तो सात अट्ठे छप्पन, और ये इधर चल के घट गया, यानी एक्स में से अड़तालीस इधर चला गया, तो छप्पन में से अड़तालीस घटाएँगे तो आठ बचा, यानी एक्स का मान कितना था? आठ था, ठीक है जी। अब इसमें कुछ प्रश्न इधर भी हैं, आ जाइए इधर, हाँ।
एक प्रश्न ये कह रहे हैं कि छह विभिन्न कक्षाओं के विद्यार्थियों की संख्याएँ नीचे दी गई हैं, इन आंकड़ों को एक दंड आलेख द्वारा निरूपित कीजिए। तो ये जी दंड आलेख बनाना है। दंड आलेख में क्या हो गया है? कक्षा, तो कक्षा इधर बना लीजिए एक्स अक्ष पर, और ये विद्यार्थियों की संख्या तो इधर लिखते वाई अक्ष पर। तो यहाँ पर लिख भी दिया, यहाँ लिखा नहीं, विद्यार्थियों की संख्या यहाँ लिख दीजिए, विद्यार्थियों की संख्या, विद्यार्थियों की संख्या, ये विद्यार्थियों की संख्या, क्योंकि पैमाने में स्पष्ट दिखना चाहिए, ठीक है जी। अब यहाँ पर ये है एक इकाई बराबर है, यहाँ पर ये भी लिखना था आपको, पैमाना, पैमाना, पैमाना क्या बना है? एक इकाई बराबर दस विद्यार्थी, एक इकाई बराबर दस विद्यार्थी, ये इसका पैमाना है, ठीक है। तो शुरू हो गया, ये देखो ये दस दस करके बनाया है हम लोगों ने, यहाँ तक ले गए हैं जहाँ तक अधिकतम अंक, ठीक है। तो पांचवी में 130 था तो इसका डंडा पूरा ऊपर तक ले जाइए। छठवीं यहाँ कक्षा हो गया, यहाँ विद्यार्थियों की संख्या हो गया। अब क्या करना है देखिए, ये छठवीं कहाँ तक है? 120, तो ये 120 तक खींच ली जाइए। सातवीं में 90 थे तो ये 90 का कहाँ जा रहा है? यहाँ तक आ रहा है, ये 90 तक ले जाइए। आठवीं में कितने थे? 100, तो ये इसको 100 कहाँ है? ये यहाँ तक 100 चला गया। नौवीं में कितने हैं? 90, तो ये भी 90 के सामने यहाँ तक ले गए। फिर दसवीं में कितने थे? 80, तो ये 80 के सामने यहाँ तक ले गए। इस तरह ये हमारा दंड आलेख पूरा होता है। अब आएंगे अगले पाठ में।